Hello Foodies, मैं हूँ किरण, Home made Foodie में आपका स्वागत है।
आज हम बनाएंगे घर में ही मावा। तो चलिए मावा बनाना शुरू करते हैं। मावा बनाने के लिए मैंने एक किलो के करीब दूध लिया है। ये देखिए, ये मैं दो ग्लास दूध इसमें डाल दूँगी। ये देखिए, अब इसे हम अच्छे से उबालेंगे। अभी गैस स्लो है। ये देखिए, दूध उबलना शुरू हो चुका है। बीच बीच में गैस को हमें तेज़ कर देना है और कभी इसे हमें स्लो कर देना है। ये देखिए, इस तरीके से इसे हम बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। अब देखिए, मैंने गैस तेज़ कर दिया है, अब फिर से स्लो कर दूंगी। ये देखिए, अब आजकल जैसे मावा बाहर अच्छा नहीं मिल रहा है तो आप घर में भी मावा घर में तैयार कर सकते हो। इससे बहुत सारी मिठाइयाँ बन सकती हैं, खीर में आप इसमें यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से मावा हमें बहुत ही घर में काम आता है, तो इसे घर में ही बनाइए। ये देखिए, इस तरीके से हम, ये देखिए, इसे हम चलाते रहेंगे। लगातार हमें अब चलाते रहना है क्योंकि थोड़ा सा दूध हमारा जो है गाढ़ा हो चुका है। तो अब हमें थोड़ा सा इसे संभल के बनाना है इसे, ताकि तले में चिपके नहीं। ये देखिए, ये साथ में गाढ़ा होता जा रहा है। ये देखिए, ये देखिए, इस तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए, ये देखिए, मावा हमारा बिल्कुल बनकर तैयार है। 200 करीब ग्राम के करीब हमारा मावा तैयार हुआ है। मैंने एक लीटर दूध लिया था। तो ये देखिए, अब इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए, मावा हमारा बिल्कुल बनकर तैयार है और इसे आप स्टोर भी कर सकते हो। 10-15 दिन के लिए आप इसे रख सकते हो। इससे ज़्यादा नहीं रखना है, फ्रिज में 10-15 दिन आराम से इसे कोई भी चीज़ आप बना सकते हो। तो देखिए कितना झटपट हमारा मावा बनकर तैयार हो गया है। आप इससे कोई भी गुजिया या मिठाई किसी में भी इसे यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी recipe? अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक मुझे Facebook और Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, जाकर ज़रूर चेक करें। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ।